Hello my dear students, how are you all, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। इस वीडियो में पूरे टॉपिक के ऊपर मैं यही बात करने वाला हूं, Sainik School का रिजल्ट कब आने वाला है, class 6 और क्लास 9। उसके बाद मैं बात करूंगा class 6 वाले बच्चों के लिए कितने नंबर चाहिए मिनिमम और उनका जो रिजल्ट है कब आने वाला है, और क्लास 9 का जो रिजल्ट है कब आने वाला है, क्या एक साथ दोनों का रिजल्ट आएगा। उसके बाद बात करूंगा मैं जो क्वालिफाइड लिस्ट है या फिर मेरिट लिस्ट मेडिकल वगैरह के लिए सब कुछ आपको किस किस दिन बुलाया जाएगा। आप देखिए बच्चों, हालांकि आप सभी ने बहुत सारी वीडियो देखी होंगे यूट्यूब पर रिजल्ट को लेकर, कोई बता रहा है रिजल्ट आज का है, कोई बता रहा है इस दिन आएगा, कोई बता रहा है उस दिन आएगा। तो आज के वीडियो में सभी डाउट आप सभी के लिए क्लियर कर देने वाला हूँ। सबसे पहले बच्चों जान लीजिए, अगर आप इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि Sainik School से जुड़ी हर एक पल पल की अपडेट सबसे पहले आपको इस यूट्यूब चैनल पर दी जा रही है और आगे भी दी जाएगी। देखिए बच्चों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपको बता दूंगा, ठीक है, एक website पर हमको जाना पड़ेगा जहां पर एकदम एक्यूरेट जानकारी दी जाती है हमेशा ऑलवेज, ठीक है, और सबसे पहले दी जाती है। सबसे पहले आपको गूगल में जाना है और Ajay Vidyagyan dot com search करना है, ठीक है। इस website का लिंक मैं वीडियो के नीचे भी दे दूंगा, Ajay Vidyagyan डॉट कॉम, देख लीजिए। सब कुछ बड़े में लिख दो या फिर Ajay Vidyagyan सर्च करो सिंपली, ठीक है। इस वीडियो, वीडियो के नीचे इस website का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। अब जैसे ही इतना गूगल में जाके सर्च करोगे आप, तो यहाँ पर देखिए Ajay Vidyagyan डॉट कॉम की जो website आ जाएगी आपके सामने, ठीक है। वीडियो के नीचे लिंक भी मिल जाएगा, जैसे लिंक पर टच करोगे इस तरह के पेज पर आ जाओगे, ठीक है। आपको थोड़ा सा नीचे जाना है और नीचे जाने का फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात जान लेते हैं कि Sainik School का जो रिजल्ट डेट है, यानी कि जो class 6 और क्लास 9 का जो रिजल्ट है कब आने वाला है, यहाँ पर दिया गया, ठीक है। तो रिजल्ट डेट जानने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। ये देखिए AISSEE 2022 result date, यानी कि all India Sainik School entrance exam 2022 result date. तो class 6 और क्लास 9 का जो रिजल्ट कब आने वाला है वो यहाँ पर यहाँ पर डेट अनाउंस कर दिया गया है, ठीक है। सबसे पहले हम इस पर टच करेंगे, ठीक है बच्चों। कोई भी जानकारी के लिए आपको इसी website पर आना है, ठीक है। जैसे ही आप टच करोगे थोड़ा सा फिर से आपको नीचे जाना है और नीचे जाने के बाद यहाँ पर देखोगे कि Sainik School का जो रिजल्ट डेट है क्या क्या यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर टाइटल देख लीजिए, टाइटल क्या है, Sainik School exam 2022 result, ठीक है। यहाँ पर एक फोटो दिया गया है ये वाला, ठीक है। अब यहाँ से आपको रिजल्ट वगैरह डेट कुछ नहीं देखने के लिए मिलेगा। थोड़ा सा आप नीचे जाओगे तब यहाँ पर आप देखोगे कि जो सभी रिजल्ट के जो डेट है सभी टॉपिक्स यानी कि कवर किए गए यहाँ पर। रिजल्ट कब आएगा, मेडिकल वगैरह सब कुछ क्या होगा, ठीक है, वो सब कुछ यहाँ से आप देख सकते हो। यहाँ पर जो रिजल्ट कब आने वाला वो भी यहाँ पर देख पा रहे होगे आप, ठीक है। मेडिकल वगैरह सब कुछ यहाँ पर सभी डेट्स दी गई हैं, तो इस website पर जाकर विजिट करो। अब बात करते हैं जो मेन पॉइंट हमारा जो है, आपने आप अगर रिजल्ट का डेट जानना चाहते हो तो इस लिंक पर क्लिक करना है पहले वाले पर, ठीक है। अब पहले वाले लिंक पर क्लिक करोगे तो आपको रिजल्ट डेट मिल जाएगा। अगर आप जानना चाहते हो कि मेरा सिलेक्शन होगा यानी Sainik School में मेरा इतना नंबर आया, तो आपको थोड़ा सा नीचे करना है, जैसे मैं नीचे कर रहा हूँ, ठीक है। Sainik School के आंसर की आपको देखने के लिए मिल जाएगी यहाँ पर, ठीक है। सब कुछ यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है, सब कुछ चेक कर सकते हो आप बच्चों, ठीक है। अब हम थोड़ा सा नीचे जाएंगे, हमको क्या जानना है, Sainik School का जो कट ऑफ है वो जानना है, ठीक है। तो कट ऑफ Sainik School यहाँ पर देख रहे हैं, हमको ऑप्शन मिल गया है चौथे नंबर पर, नंबर 4 पे हमको ऑप्शन मिल गया है कट ऑफ Sainik School 2022, ठीक है। इस पर हमको क्लिक करना है, ठीक है बच्चों। अब देखिए इस पर जैसे हम क्लिक करते हैं तो अगला वाला पेज हमारे सामने खुल के आ जाएगा, ठीक है। ये क्या आ गया, अगला वाला पेज हमारे सामने फ्रंट ऑफ खुल के आ गया है, ठीक है।
अब थोड़ा सा हमको नीचे जाना है, ठीक है। अब थोड़ा सा जैसे आप नीचे जाओगे तो यहाँ पर देख पा रहे होगे कि Sainik School 2022 का जो कट ऑफ है किस तरह से बनता है, ठीक है, वो सब कुछ यहाँ पर बताने वाला हूँ, एक्सप्लेन करने वाला हूँ। आप खुद भी चेक करना है एक बार, ठीक है बच्चों, खुद भी जाना है website पर, खुद भी चेक करना है, ठीक है। अब देखिए Sainik school cut off marks 2022, ठीक है, Sainik School कट ऑफ कुछ इस तरह से बनता है। किस तरह से बनना है, स्टेट लेवल कोटा से total number of students who appeared in the exam, ठीक है। देखिए स्टेट लेवल पूरे मतलब जो भी आपका राज्य है वहां पर मतलब कितने बच्चों ने एग्जाम दिया है Sainik School का, ठीक है। उसके बाद total number of student who appeared in the exam, ठीक है, कितने बच्चों ने फॉर्म भरा, कितने बच्चों ने परीक्षा दी, ठीक है, वो appeared in the total number of student who appeared मतलब परीक्षा में उत्तीर्ण हुए, ठीक है, या फिर उन्होंने परीक्षा दी, ठीक है, वो सब कुछ यहाँ पर दिया गया है। और मतलब इस तरह से आप सभी का कट ऑफ बनता है। Lowest marks of student, difficulty level of exam, यानी कि यानी कि चार पांच स्टेप्स हैं जिस तरह से आप सभी का जो कट ऑफ बनता है, यानी कि एग्जाम कितना हार्ड था, एग्जाम का लेवल कितना हार्ड था, state level quota, total number कितने कितने बच्चों ने पेपर दिया था, ठीक है, कितने बच्चों ने पेपर दिया था, कितने बच्चे परीक्षा में बैठे थे, लोएस्ट मार्क्स ऑफ स्टूडेंट कम से कम जितने बच्चों के मार्क्स आए हैं वो सब कुछ काउंट किया जाता है। उसके बाद आप सभी का कट ऑफ बनता है। अगर मैं बात करूं class 6 की कट ऑफ के बारे में तो वो कितना जाने वाला है। देखिए बच्चों, आप सभी को मैं सीधा सीधा बता देता हूँ। देखिए Sainik School का जो टोटल मार्क्स class 6 की अगर बात करूं तो टोटल जो परीक्षा होती है 300 नंबर की होती है। कितने की? 300 नंबर की पूरी परीक्षा होती है और 300 नंबर में से आपको कम से कम 220 मार्क्स लाना जरूरी है। कितना? 220। 220 अगर जिसका मार्क्स बच्चे का सिलेक्ट नंबर है वो सोच लीजिए उनका जो सिलेक्शन है हो सकता है, ठीक है, हो जाएगा, हो सकता है, एक ही बात है, ठीक है। तो दो, 220 मार्क्स आपको लाना पड़ेगा class 6 वाले बच्चों के लिए। अब बात करते हैं कि आखिरकार क्लास 9 वाले बच्चों के लिए कितना मार्क्स लाना पड़ेगा। तो थोड़ा सा हम नीचे जाएंगे और क्लास 9 का जो कट ऑफ है यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। अगर मैं क्लास 9 के कट ऑफ के बारे में बात करूँ तो इसका जो पेपर होता है 400 अंकों का होता है कुल, ठीक है, कितना? 400 अंकों का होगा है, होता है। तो हर एक बच्चे को जो भी क्लास 9 के लिए फॉर्म अप्लाई किया था उनको कम से कम 320, कम से कम 320 प्लस मार्क्स आना चाहिए। ये क्या बोलते हैं क्वालिफाइड, मतलब जो क्वालिफाइड लिस्ट में आपका नाम लाने के लिए इतने मार्क्स आने चाहिए, ठीक है। अब देखिए जो रिजल्ट आता है वो कब आता है वो उसके बारे में एक बार हम फिर से जानेंगे, ठीक है। थोड़ा सा बैक करेंगे और यहाँ पर एक बार फिर से सर्च करेंगे Ajay Vidyagyan dot com. जैसे आप Ajay Vidyagyan dot com search करोगे हमारी website खुल जाएगी। थोड़ा सा आपको नीचे करना है और फ्रंट पेज पे आप देखोगे AISSEE RESULT DATE है, ठीक है, ये वाला, ठीक है, इस पर हम क्लिक करेंगे, ये इस वाले पे ये बड़ा बड़ा करके दिया गया ना बॉक्स में, इस पर इस पर हम क्लिक करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे A I S S to दो हज़ार बाईस रिजल्ट डेट, ठीक है। अब जैसे ही इस पर क्लिक करोगे थोड़ा सा हम नीचे करेंगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि जो क्वालिफाइड लिस्ट है कब आने वाला है, जो क्वालिफाइड लिस्ट की बात करूं या फिर मेरिट लिस्ट की बात करूं वो कब आने वाला है, सब कुछ यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। अब देखिए आंसर की आप सभी का 6 फरवरी को आ गया था। उसके बाद रिजल्ट की बात करूं तो फरवरी में ही आने वाला है, ठीक है, फरवरी में रिजल्ट आने वाला है। उसके बाद अगर बात करूं क्वालिफाइड लिस्ट वो भी फरवरी में तैयार होने वाला है। मेरिट लिस्ट की बात करूं वो भी फरवरी में। उसके बाद मेडिकल, मेडिकल के लिए बच्चों को बुलाया जाएगा वो भी फरवरी, यानी जो सभी काम है वो फरवरी में ही होने वाले हैं, फरवरी मंथ में ही होने वाले हैं, ठीक है। अब देखिए इतनी ज़्यादा जानकारी आपको इस website पर दी जा रही है और रिजल्ट डेट भी बताए जा रहे हैं आगे आगे, तो आप खुद भी चेक कर सकते हैं। सीधा जाना है, वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएगा website का, या फिर आपको सर्च कर लेना है Ajay Vidyagyan dot com.
Ajay Vidyagyan dot com लिखने की जरूरत भी नहीं है, Ajay Vidyagyan सर्च करोगे, जैसे आप Ajay Vidyagyan सर्च करोगे पहले ही नंबर पर एक website खुल के आ जाएगी, ये वाली, ठीक है। क्या खुल के आ जाएगी, अब देखिए Ajay Vidyagyan डॉट कॉम ये वाली website आ रही है ना, ये वाली, इस वाली website पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर एक आपको आइकन भी मिल जाएगा ए और बी रेड कलर में, ठीक है। तो इस website पर आपको सिंपली सा क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमारी website पर पहुंच जाओगे आप। पहले नंबर पे यहाँ पर रिजल्ट डेट मिल जाएंगे आपको Sainik School के, हर एक जानकारी आपको यहाँ पर दी जा रही है Sainik School की। अगर मैं बात करूँ Sainik School की आंसर की के बारे में, वो भी यहाँ पर दी जा रही है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर Sainik School के जो भी, अ, कट ऑफ के बारे में, वो भी यहाँ पर दिया जा रहा है। जैसा कि मैंने वीडियो में बताया, तो आप खुद भी जाकर बच्चों अपने दिखा सकते हैं, अपने पेरेंट्स को दिखा सकते हैं, खुद भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इस website पर एक बार जरूर विजिट करना, इस website पर आपको जरूर से एक्यूरेट एकदम अच्छी जानकारी मिलेगी, ठीक है। तो जाओ एक बार इस website पर और अपना जो भी है मतलब कट ऑफ अगर देखना चाहते हो तो कट ऑफ देखो, रिजल्ट डेट्स देखना चाहते हो वो देखो, आंसर की देखना चाहते हो वो देखो, और कट ऑफ वगैरह, Sainik School result वगैरह सब कुछ यहाँ पर इन्फॉर्मेशन सबसे पहले दी जाती है। और जब भी रिजल्ट आएगा कहीं ना कहीं आपको इसी website पर मिलेगा, तो एक बार जरूर website पर विजिट करना, ठीक है। तो मिलते हैं कल के एक और नए शानदार वीडियो में। I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियो देखने के लिए। Thanks for watching this video.